बच्चो आज हम पढ़ेंगे पार्ट साथ लिंग इस पार्ट में हम लिंग के बारे में विस्थार पूर्वक पढ़ेंगे गे बच्चो दिये गए चित्रों को ध्यान पूर्वक देखिये तथा समझिये जैसे अध्यापक, अध्यापिका, मुर्गा, मुर्गी इन चित्रों में अध्यापक तथा मुर्गा पुरुष जाती के शब्द हैं जबकि अध्यापिका तथा मुर्गी स्त्री जाती के शब्द ह पुलिंग के दो भेद होते हैं पुलिंग तथा स्त्री लिंग। पुरुष जाती का बोध कराने वाले शब्द पुलिंग कहलाते हैं जैसे दादा, माली, कबूतर, आदी। स्त्री लिंग। स्त्री जाती का बोध कराने वाले शब्द स्त्री लिंग कहलाते हैं जैसे दादी, मालिन, कबूतरी, आदी। आओ बच्चों कुछ पुलिंग तथा स्त्री लिंग शब्दों के बारे में पढ़ते हैं। कुमार, कुमारिन, आदी। इस परकार बहुत से पुलिंग तथा स्त्री लिंग शब्द हमारी हिंदी भाषा में प्रयोग किये जाते हैं। लिंग की पहचान। कुछ संग्या शब्द, पुलिंग तथा कुछ स्त्री लिंग होते हैं। जैसे चीनी, मंदिर, कमीज, आदी। मैंने केला खाया, मैंने लीची खाई, उसने ताला खरीदा, उसने पुस्तक खरीदी। इन वाक्यों में केला खाया, ताला खरीदा, यह पुलिंग शब्द है, जबकि लीची खाई तथा पुस्तक खरीदी स्त्री लिंग शब्द है। इस परकार हम कह सकते हैं कि वाक्य में किर्या शब्दों का प्रयोग लिंग की अनुसार होता है। हमेशा पुलिंग रहने वाले शब्द परवतों के नाम हिमाले, कैलाश, विंध्याचल आदी। फलों के नाम सेब, केला, आम, संत्रा आदी। धातूं के नाम सोना, लोहा, तामबा, अपवाद, चांदी। अनाजों के नाम गेहूं, चना, चावल, मक्का आदी। नाम ब्रहस्पती, चंद्रमा, मंगल, शुक्र आदी। महीनों के नाम चैत्र से फालगुन तक मार्च, अप्रेल, जून आदी। दिनों के नाम रवीवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, ब्रहस्पतीवार आदी। देशों के नाम भारत, अमेरिका, चीन, अफरीका, आदी, नगरों के नाम कोलकाता, जैपूर, बंगलौर, मथूरा, आदी. इ अंत वाले शब्द ज्यादा तर स्त्रीलिंग, जिन शब्दों का अंत इ से होता है वे ज्यादा तर स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे चित्थी, पृथ्वी, पढ़ाई, लिखाई, कटोरी, जलेभी, आदी. हमेशा स्त्रीलिंग रहने वाले शब्द, कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो हमेशा स्त्रीलिंग रहते हैं, जैसे नदियों के नाम गंगा, यमुना, सरस्वती, नर्मदा, आदी, भाशाओं के नाम हिंदी, तमिल, मराठी, पंजाबी, उर्दू, आदी, बोलियों के नाम वस्या पूर निमा एकादशी